Hello everyone, welcome to my channel future teacher. आज जैसा कि हमने, मैंने बताया था कि नेक्स्ट जो मेरी वीडियो होगी वो क्यू एन ए सेशन होगा, क्वेश्चन आंसर सेशन होगा और उसमें जो टॉपिक हमने डिस्कस किया है latitude और longitude या अक्षांश और देशांतर, उससे रिलेटेड मैं क्वेश्चन पूछूँगी या क्वेश्चन समझाऊँगी आपको कि किस तरीके से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पहला जो क्वेश्चन है, इसका जवाब आपको कमेंट सेक्शन में देना है कि कौन सा इसका करेक्ट आंसर है। मैं करेक्ट आंसर भी बताऊंगी, लेकिन आपको कमेंट सेक्शन में अपना आंसर ज़रूर लिखना है कि आपकी कितने आंसर इन क्वेश्चंस में से सही रहे और कितने गलत रहे। पहला क्वेश्चन है, कर्क रेखा और मकर रेखा के मध्य कितने अक्षांश का अंतर है? चालीस, बयालीस, सैंतालीस या साढ़े तेईस? फोर्टी, फोर्टी टू, फोर्टी सेवन या ट्वेंटी थ्री एंड हाफ। तो जैसा कि हमने समझा था कि कर्क रेखा इक्वेटर से या भूमध्य रेखा से साढ़े तेईस डिग्री पर है और मकर रेखा भूमध्य रेखा से नीचे दक्षिण में साढ़े तेईस डिग्री पर है। तो अगर हम प्लस करें twenty three and half plus twenty three and half तो कितने होते हैं? फोर्टी सेवन। तो करेक्ट आंसर क्या हुआ इसका? Forty seven. Okay, second question है, ज़ीरो डिग्री देशांतर रेखा को क्या कहा जाता है? ज़ीरो डिग्री देशांतर रेखा के बारे में हमने समझा था, इसका दूसरा नाम क्या है, इसको हम और किस नाम से जानते हैं? ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा, भूमध्य रेखा, ग्रीनविच रेखा या मकर रेखा। तो क्या आंसर है इसका? ग्रीनविच रेखा। हमने पढ़ा था कि 1884 में वॉशिंगटन डीसी में सम्मेलन हुआ था और उस सम्मेलन में ये डिसाइड किया था कि लंदन में जो स्थान है ग्रीनविच, वहाँ से ज़ीरो डिग्री देशांतर को गुजारा जाएगा, इसीलिए इसका नाम क्या रखा गया, एक और नाम क्या हो गया इसका? ग्रीनविच रेखा। क्वेश्चन नंबर थ्री है, पृथ्वी पर पश्चिम से पूर्व की ओर खींची जाने वाली काल्पनिक रेखाएं क्या कहलाती हैं? पृथ्वी पर पश्चिम से पूर्व की ओर खींची जाने वाली काल्पनिक रेखाएं क्या कहलाती हैं? कर्क रेखा, देशांतर रेखाएं, ग्रीनविच रेखा या अक्षांश रेखाएं। तो हमने पढ़ा था कि अक्षांश और देशांतर दोनों ही काल्पनिक रेखाएं हैं। हालांकि कर्क रेखा भी एक अक्षांश रेखा है, लेकिन यहाँ पे सभी रेखाओं के बारे में पूछा गया है कि वो, वो रेखाएं जो पश्चिम से पूर्व की ओर, मान लीजिए ये अर्थ है, इधर पश्चिम इधर पूर्व, तो पश्चिम से पूर्व की ओर खींची जाने वाली काल्पनिक रेखाएं क्या कहलाती हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है अक्षांश रेखाएं। पश्चिम से पूर्व की ओर अक्षांश रेखाएं खींची जाती हैं। ठीक है, कर्क रेखा भी एक अक्षांश रेखा है, लेकिन यहाँ कर्क रेखा के बारे में नहीं पूछा गया है, यहाँ वो सभी रेखाओं के बारे में पूछा गया है, इसलिए अक्षांश इसका करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी को एक डिग्री देशांतर पार करने में कितना समय लगता है? तो ये हमने डिस्कस किया था लास्ट क्लास में कि जब पृथ्वी घूमती है, पृथ्वी घूमती किस तरह से है? पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की तरफ घूमती है। जब वो घूमती है तो उसको एक डिग्री से एक डिग्री देशांतर से दो डिग्री देशांतर तक जाने में कितना टाइम लगता है? चार मिनट का टाइम लगता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number five, sixty six and half degree या साढ़े छाछठ डिग्री दक्षिणी अक्षांश क्या कहलाता है? आर्कटिक वृत्त, अंटार्कटिक वृत्त, कर्क रेखा या भूमध्य रेखा। तो इसके बारे में भी हमने समझा था कि जिस तरीके से ये मान लीजिए ये हमारी पृथ्वी है, पृथ्वी के बीचों बीच से गुजरती है भूमध्य रेखा, और भूमध्य रेखा के ऊपर एक अक्षांश है साढ़े छाछठ डिग्री और भूमध्य रेखा के नीचे एक अक्षांश है साढ़े छाछठ डिग्री। तो ऊपर वाले को तो हम क्या कहते हैं? ऊपर वाले को हम कहते हैं आर्कटिक वृत्त। क्यों? क्योंकि यहाँ पे है आर्कटिक ओशन। और नीचे वाले को हम कहते हैं अंटार्कटिक वृत्त। क्यों? क्योंकि यहाँ पर अंटार्कटिक ओशन है। ठीक है, तो इसका सही आंसर हो गया अंटार्कटिक वृत्त। इसका नाम उस ओशियन से रखा गया है। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि यदि ग्रीनविच रेखा पर बारह बजे हैं, दोपहर के बारह बजे हैं, तो भारत में जो कि बया साढ़े बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर पर है, वहाँ क्या समय होगा? अब ये थोड़ा आपकी समझ पर डिपेंड करता है कि आप इस क्वेश्चन को कितना समझते हैं और किस किस तरीके से इसका करेक्ट आंसर देते हैं। ठीक है, तो मैं कोशिश करती हूँ समझाने की। मान लीजिए कि ये ये हमारी पृथ्वी है इस तरीके से, और पृथ्वी के बीचों ये ग्रीनविच रेखा कौन सी थी? ज़ीरो डिग्री देशांतर, हमारा ज़ीरो डिग्री देशांतर था। ठीक है, ग्रीनविच रेखा। अब जैसे कि हमने समझा था, और भारत कहाँ है? भारत है पूर्वी गोलार्ध में, यानी कि यहाँ एटी टू समथिंग साढ़े बयासी डिग्री देशांतर पर है, पूर्वी देशांतर पर भारत है। तो हमने हमने समझा था कि पृथ्वी को एक डिग्री से दो डिग्री जाने में कितना समय लगता है? चार मिनट का समय लगता है। एक डिग्री से दो डिग्री घूमने में चार मिनट का समय लगता है, इसलिए पीछे के जो देश रहते हैं उनका समय पीछे रहता है, जबकि आगे के देशों का समय आगे रहता है। तो मान लीजिए क्या है, ज़ीरो डिग्री ज़ीरो डिग्री देशांतर पर अगर दोपहर के बारह बजे हैं तो भारत में उस वक्त क्या समय हो रहा होगा, ये आपका क्वेश्चन है। तो इसको सॉल्व करने की हम कोशिश करते हैं।
ये मान लीजिए एक लाइन में बना देती हूँ यहाँ पे, यहाँ कहीं है ज़ीरो डिग्री रे, ग्रीनविच रेखा, जहाँ पर हम बजे हैं बारह, और यहाँ है eighty two and half degree Bharat. ठीक है, तो भारत में क्या टाइम होगा ये हमको निकालना है, सॉल्यूशन करना है इसका। तो एक डिग्री में पृथ्वी एक डिग्री पार करने में समय लगता है चार मिनट पृथ्वी को घूमने में। तो हम बयासी से अगर इसको इंटू करते हैं, 82 से अगर हम 4 को इंटू करते हैं तो आते हैं 328 मिनट। यानी कि बयासी डिग्री तक जाने के लिए हमें कितने मिनट लगेंगे? 328 मिनट। और आधा डिग्री जो है अगर इसको भी मैं 4 से इंटू करूं तो आ जाता है दो मिनट, दो मिनट आ जाता है। आधा डिग्री घूमने में पृथ्वी को कितना टाइम लगेगा? दो मिनट का टाइम लगेगा। या हमें आधा डिग्री आगे जाने में कितना टाइम लगेगा? दो मिनट का टाइम लगेगा। और यहाँ से यहाँ जाने में हमें कितना टाइम लगेगा? Three twenty eight plus two equals to तीन सौ तीस मिनट। यानी कि भारत का टाइम ग्रीनविच रेखा से 330 मिनट आगे होगा। और ग्रीन, अगर ग्रीनविच रेखा पर बारह बजे, बारह बज रहे हैं दोपहर के, तो भारत में टाइम होगा उस वक्त, अगर इसको हम घंटे में कन्वर्ट करते हैं तो तीन सौ तीस बटा सात, साठ, सिक्सटी, एक घंटे में सात मिनट होते हैं। इससे अगर इसको डिवाइड करते हैं तो टाइम हमारा आ जाता है साढ़े पाँच। तो अगर दोपहर के बारह ग्रीनविच रेखा पर बज रहे हैं उस वक्त, तो भारत में क्या टाइम हो रहा होगा? भारत में बज रहे होंगे साढ़े पाँच। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो गया? सी करेक्ट आंसर हो गया। क्वेश्चन नंबर सेवन है, यदि कोई व्यक्ति पश्चिम की तरफ से चलते हुए अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा जो 180 डिग्री थी, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा को पार कर जाता है तो उसे एक दिन का लाभ होगा, एक दिन का फ़ायदा होगा उसको, या एक दिन की हानि या नुकसान होगा। ठीक है, तो अब इस क्वेश्चन को पहले हम समझने की कोशिश करते हैं। हमने 180 डिग्री देशांतर पढ़ा था। ये मान लीजिए कि हमारी अर्थ है, ठीक है, ये है 180 डिग्री देशांतर, जो कि क्या थी? अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा थी 180 डिग्री। अब क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, इधर है पश्चिम और इधर है पूर्व। क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि कोई व्यक्ति पश्चिम की तरफ चलते हुए, मान लीजिए ये व्यक्ति है कोई, ये पश्चिम की तरफ चलते हुए 180 डिग्री को पार कर जाता है तो इसको एक दिन का लाभ होगा या एक दिन की हानि होगी।
इस व्यक्ति को एक दिन का लाभ होगा या एक दिन की हानि होगी। तो मैंने बताया था कि मान लीजिए कि इधर पश्चिम में जो भी देश रहते हैं वहाँ का समय क्या होता है, पीछे होता है, जबकि पूर्व में जो देश रहते हैं उसका समय आगे रहता है। फॉर एग्जांपल हमने पढ़ा था कि अगर पूर्व में जो देश हैं वहाँ पर मंडे होगा तो पश्चिम वाले देशों में संडे ही होगा, यानी कि वो एक दिन हमेशा पीछे रहेंगे। तो ये व्यक्ति अगर ये पार कर जाता है तो उसे एक दिन का लाभ होगा। क्यों? क्योंकि अगर इसको किसी जगह पे तीन दिन में पहुँचना है तो ये वहाँ दो दिन में ही पहुँच जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ से तो ये निकला था मंडे को, लेकिन यहाँ पहुँच के इसको एक दिन और मिल गया, वापस से संडे आ गया और फिर संडे के बाद मंडे आएगा, तो फिर उसको एक दिन का क्या हो गया, लाभ हो गया, हानि नहीं हुई। ठीक है, तो इस तरीके से घुमा फिरा के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एग्ज़ाम में। हमारी समझ पे ये डिपेंड करता है कि हमें कॉन्सेप्ट कितना समझ आया, हम किस तरीके से उसको सॉल्व करेंगे, ये बिल्कुल हमारी समझ पर डिपेंड करता है। बहुत घुमा फिरा के एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। I hope आपको ये क्यू एन ए सेशन समझ आया होगा, क्यू एन ए सेशन पसंद आया होगा। Please if you liked my video please like, share and subscribe. Thank you.